कई बार वहाँ पर प्लांट करा हुआ हम बोले या हम बोले कि किसी के पास से कोई कट्टा बरामद हो जाता है या कोई पिस्टल बरामद हो जाती है, माउजर बरामद हो जाती है। आप कट्टे को सेल करना मतलब कि इलीगल कोई भी वेपन है उसे आप चाहे तो सेल करते हैं, परचेज करते हैं या मैन्युफैक्चरिंग करते हैं, मतलब उसको बनाते हैं। किसी भी तरह से अगर इस तरह की चीजों में आप इन्वॉल्व हैं तो सेक्शन 25 के तहत आपको बुक कर लिया जाएगा। दोस्तों कई सारे केसेस हमारे सामने आते हैं जिन केस में हम देखते हैं 307 का मामला आ जाए, 326 का मामला आ जाए, 304 का मामला भी कई बार आता है सामने। कई सारे मामलों में देखा यह जाता है कि वहाँ पर Arms Act के भी कुछ सेक्शंस लगे होते हैं। खास करके जो Arms Act के आप सेक्शंस देखते हैं उनमें लिखा होता है सेक्शन 25, चौवन और उनसठ। देखा जाए तो Arms Act में टोटल ही 46 टोटल सेक्शंस हैं। अगर 46 टोटल सेक्शंस हैं तो ये चौवन और उनसठ कैसे लगता है? आज मैं Arms Act के बारे में काफी हद तक आपके डाउट्स को क्लियर करने की कोशिश करूँगा। आपको बताऊँगा कि Arms Act के तहत किस तरह से मुकदमा चलता है। आप पर भी Arms Act के मामले में सेक्शन 25, सेक्शन 27 के अंडर कोई भी सेक्शन लगा है, किस तरह से बेल होगी, काफी कुछ चर्चा करेंगे Arms Act के बारे में। ज्यादा कुछ जानने के लिए दोस्तों बने रहिए हमारे इस वीडियो के साथ। दोस्तों होता क्या है कि जब भी कोई मामला लड़ाई झगड़े का सामने आता है, मारधाड़ का सामने आता है, कई बार वहाँ पर प्लांट करा हुआ हम बोले या हम बोले कि किसी के पास से कोई कट्टा बरामद हो जाता है या कोई पिस्टल बरामद हो जाती है, माउजर बरामद हो जाती है, कई तरह के हथियार बरामद होते हैं। इस बरामदगी को जिस सेक्शन में लाया जाता है उसे हम बोलते हैं Arms Act, या आप ये भी बोल सकते हो भारतीय आयुध अधिनियम। जिस एक्ट को लाया गया उन्नीस सौ उनसठ में, 1959 में इस एक्ट को लाया गया और अभी 2019 में इसमें अमेंडमेंट्स किए गए। इस Arms Act के तहत अगर आप देखोगे ज्यादातर सेक्शंस आपको मिलते हैं, सेक्शन 25 लगा होता है, सेक्शन 27 लगा होता है। अगर मान लीजिए कि सेक्शन 25 Arms Act का आपके अगेंस्ट लगा है तो इसका मतलब सिर्फ यही होता है कि आपके पास से कोई भी इलीगल हथियार बरामद हुआ है, और अगर सेक्शन 27 लगा है तो आपने उस इलीगल हथियार को इस्तेमाल भी किया है, मतलब आपने चलाया भी है। आप चाहे तो आप किसी को डराओ उससे या किसी को आप गोली चलाओ, ये दोनों बातें अलग-अलग हैं। Arms Act का सेक्शन आता है और कई बार ये प्लांट भी किया जाता है। किसी के पास से भी अगर कट्टा बरामद हो जाए, कट्टे की बरामदगी करा दी जाए तो उस इंसान को इस Arms Act के तहत उसे बुक कर लिया जाएगा, जेल भेज दिया जाएगा। दोस्तों मैं आपको बताऊँ तो जो सेक्शन 25 है, सेक्शन 25 में 6 महीने से लेकर और उम्र कैद तक की सजा का प्रावधान है। उसमें बहुत सारे सबसेक्शंस बने हुए हैं जिसके तहत कि किस तरह से आपने उसको इस्तेमाल किया या फिर क्यों वो आपके पास था, ये सब बातों को जिक्र करता है। अब कट्टे को सेल करना मतलब कि इलीगल कोई भी वेपन है उसे आप चाहे तो सेल करते हैं, परचेज करते हैं या मैन्युफैक्चरिंग करते हैं, मतलब उसको बनाते हैं। किसी भी तरह से अगर इस तरह की चीजों में आप इन्वॉल्व हैं तो सेक्शन 25 के तहत आपको बुक कर लिया जाएगा।
इवन आपके पास मान लीजिए कि आपके पास इलीगल कोई भी हथियार है, इलीगल कोई पिस्टल है, कट्टा है, कुछ भी है, आप उसको किसी की शादी में जाकर भी अगर चलाते हैं, हवाई फायर लोग करते हैं ना कई बार, वो भी हालांकि बेशक से आपके पास लाइसेंस हो तो भी ये अलाउ नहीं है। लाइसेंस का मतलब ये नहीं होता कहीं पर भी जाके आप उसकी शोबाजी करना शुरू कर दोगे, ऐसा नहीं होता। अब दोस्तों अब ये भी समझ लीजिए सेक्शन लगता किस तरह से है। सेक्शन लिखा होता है पच्चीस चौवन उनसठ, इसका मतलब क्या है? 25 तो हुआ सेक्शन, जो टोटल 46 सेक्शनों में से Arms Act के तहत जो सेक्शन बने हैं, 25वां जो सेक्शन बोलता है वो तो है 25 सेक्शन। अब चौवन क्या बोलता है दोस्तों? चौवन का मतलब, 54 का मतलब यह है, जब ये एक्ट आए तो मतलब इस एक्ट से पहले टोटल तिरपन एक्ट आ चुके थे, ये चौवनवा एक्ट है, सिर्फ यही इसका मतलब है। और कहोगे उनसठ का क्या मतलब है, तो उन्नीस सौ उनसठ का जो ये अधिनियम है इसके अनुसार जो उनसठ लिखा है उसको उनसठ को यहां पर डाला जाता है। तो पच्चीस चौवन उनसठ अगर लिखा है तो चौवन उनसठ को पढ़ने की जरूरत नहीं है, पच्चीस सेक्शन को आप देखिए। और अगर सत्ताईस में अगर Arms Act में आपको अरेस्ट किया गया है तो मतलब आपके पास से जो बरामदगी हुई है आपने उस कट्टे का या फिर जो भी, अ, इलीगल जो वेपन आपके पास था उसका आपने इस्तेमाल भी किया है। जो दोस्तों इन दोनों ही सेक्शंस में जो पनिशमेंट का प्रावधान है, जहां सेक्शन 27 बोलता है कि इसके अंदर कम से कम सात साल तक की सजा का तो प्रावधान है, कम से कम सात साल की सजा आपको मिलेगी अगर आप कन्विक्ट हो जाते हो। पर अगर सेक्शन 25 की बात करते हैं तो सेक्शन 25 में यहां पर छह महीने से लेकर उम्र कैद तक का मामला है, वो डिपेंड करता है जो आपके पास जो भी कोई हथियार है, जो हथियार पुलिस ने बरामद किया है तो किस तरह से बरामद किया है, मतलब आप क्या कर रहे थे उस पर डिपेंड करता है। जो बाकी सब सेक्शंस बोलते हैं उसके अनुसार ही सजा दी जाती है। कई बार दोस्तों ऐसा देखा जाता है कि 307 के मामले में होते हैं, 326 में भी, 302 में भी, वहां पर Arms को भी दिखाया जाता है, रिकवरी भी करवाई जाती है। कई बार प्लांट होता है, कई बार रियल होता है, डिपेंड करता है केस टू केस। दोस्तों पहले का जो अधिनियम था, जो कि मैं उन्नीस सौ उनसठ की बात कर रहा हूं, बाद में इसमें अमेंडमेंट आया 2019 में, तो उन्नीस सौ उनसठ के अधिनियम के अनुसार अगर विदाउट लाइसेंस किसी के पास कोई भी चीज मिलती है, कोई वेपन मिलता है, कट्टा मिलता है उसके पास, तो उसमें पांच से दस साल तक की सजा का प्रावधान था। पर अब उसी मामले में यहां पर कम से कम सात साल की सजा का प्रावधान कर दिया गया है। तो Arms Act का जो मामला आता है, हालांकि इसमें बेल जल्दी हो जाती है, इतना लंबा समय तक आपको जेल में नहीं रहना पड़ता है, क्योंकि ये जो बरामदगी होती है पुलिस करती है, पुलिस ही सब चीजें दिखाती है, पुलिस ही कंप्लेनेंट होती है, तो इसमें हमेशा पुलिस का रोल डाइसी दिखाया जाता है। पुलिस को हमेशा से ही जो कोर्ट है वो शक भरी निगाहों से देखता है, इसीलिए इन मामलों में आपकी बेल हो जाती है। दोस्तों आपके दिल में कोई भी किसी भी तरह के सवाल है, कुछ भी आप जानना चाहते हैं, पूछना चाहते हैं, कमेंट बॉक्स में अपने सवाल आप पूछ सकते हैं या फिर हमसे ऑनलाइन कंसल्टेशन भी ले सकते हैं। व्हाट्सएप पर मैसेज करें, हम आपको बताएंगे, जो भी आपके सवाल होंगे उनका आपको जवाब देंगे। अच्छा लगा हो आज का वीडियो, हमारी वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों, परिजन, परिवार तक शेयर करें ताकि वो भी अपने आप को कानूनी जानकार बना सकें। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, साथ में लगा bell icon जरूर दबा दें ताकि इसी तरह की लीगल अवेयरनेस की वीडियोस आप तक पहुंच सके सबसे पहले। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों, धन्यवाद हमारे इस वीडियो के साथ बने रहने के लिए।